इस वक्त एक और बड़ी खबर असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा सर्मा ने राच में मुस्लिम अबादी पर बहुत बड़ा दावा किया। आबादी पर असम के सियम का बहुत बड़ा दावा। इस वक्त बिस्वा सर्मा ने राच में मुस्लिम अबादी पर बहुत बड़ा दावा कर दिया है। हिमंत बिस्वा सर्मा ने दावा किया है कि आने वाले कुछ सालों में असम में मुस्लिम आबादी बहुत तेजी के साथ बड़ने वाली है। इतना ही नहीं उन्होंने यहां तक कह दिया कि 2041 तक असम मुस्लिम बहुल राज बन जाएगा। और असम के अंदर हिंदों की आबादी अल्प संख्यक हो जाएगी। हिंदू बहुत हिंदू बहुत हिंदू हिंदू राज बहुत हो जाएगी। जpraшая पर सिर्फ किर इक थी आड़ाई कर आप तू outsiders a फार फार आ की खर फोन Крас स्ट राप फार सिर्फ कोईिस और के शुन्म तो मा गियासा मैं माई को आ नाए इंडियान सेंस लिक यह सरी किया WILKA तो मुरक चल अट्वा डिफा नहीं तो इस बयान के बाद सियासत भी गर्मा गई है कॉंग्रेस से लेकर लेट तक हिमंत बिश्वसर्मा को चौतर फगे रहे हैं विपक्ष का आरोप है कि हिमंत बिश्वसर्मा छूट बोल रहे हैं और ऐसे बयान देकर वो दो समुदायों के बीच में दुश्मनी को पढ़ावा दे रही हैं इखटा था यानि कि उसमें से चार राज्ये और बन गए नागालेंड, मिजोराम और उनाचल प्रदेश में गाली ये सब आसाम का पार्ट हुआ अब वो अलग राज्ये बन गए तो जाहिर सी बात है जो नौन मुसलिम पॉपुलेशन मैजोरटी थी उनमें चार राज्ये अलग बन गए तो जो मुसलिम पॉपुलेशन उसके त्वाजूं मैं व कुई हम्लग प्रदेशन में गए तब चूट क आप प्रदेश अच्छ सेवोड़ी लिए की बन का राजूंच हो activities He's actually creating a sort of a a sort of enmity between two communities by saying that one communities number will be such and so such in after some years so this sort of projection and giving us some sort of a वानिंग इस नॉट दी कॉंसुशन रस्पॉंसिबिल्टी ओफ ए एलेक्टट चीफ मिनिस्टर। विपक्ष के आरोपों से अलग असम सरकार इस वक्त जनसंक्या नियंत्रन को लेकर अपने इस्तर पर काम करने में जुटी हुई है। सीम हिमंत अबिस्टर सर्वा ने असम में मुसलिम विवाह को लेकर नए कानून को पारित करवाने की त्यारी शुरू करती है। झाल झाल